अगला शब्द है रानकर रानकर होता है विद्वेश की भावना विद्वेश क्या होता है विश से भरा द्वेश विद्वेश कैसे होता है उसे लंबे समय तक किसी छोटी छोटी घटनाओं की वज़े से आपके मन में गुसा भरता जा रहा है किसी के परती साल हो गए, दो साल हो गए, कोई आपको सुनाए जा रहा है, कि तुम नलाइक हो, किसी काम के नहीं हो, तुमसे जिंदगी में कुछ नहीं होगा, तुम्हारे जैसे तो उसका वो देखो, वो कितना अच्छा है, वो देखो, तुमसे अच्छा है, तुम अधो धर्ती पे बोज तो यह जो उस एंगर में आप जी रहे हो, यह जो feeling है, इसे ranker कहते हैं, थोड़ी आजीब feeling है न, पर होती है, किसी किसी के प्रती हो जाती है ऐसी feeling, तो याद रहेगा कि ranker किसे कहते हैं, विश्चे भरा द्वेश या विद्वेश, ठीक है, विद्वेश की भाफना, चलिए इसका एक sentence देखते हैं, the ranker between korvas and pandavas, culminated into war, मतलब, korvon और pandavon के बीच का विद्वेश, युध में परिणत हुआ, मतलब, ultimately, युध में खतम हुआ, युध होकर ही खतम हुआ, तो हमने इसमें ranker सीखा, और culmination हमने पहले सीखा था, तो culmination word भी इस sentence में use होता है, तो याद ये गरान कर, ठीक है, धन्यवाद